Polity current affairs की सीरीज और उसमें हमने पिछले लेक्चर में कुछ landmark judgement Supreme Court की कवर करी थी जो कि Gender Rights के ऊपर बेस्ड थी। इस पर्टिकुलर लेक्चर में भी और जजमेंट्स कवर करेंगे जो कि आपके प्री मेंस इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से और एसे निबंध के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली जजमेंट है Vishakha and others versus state of Rajasthan 1997। मसला यह था कि एक सिविल सोसाइटी की वर्कर थी और उनका गैंगरेप हुआ राजस्थान में काम करते हुए। तो वहां पे लोगों को लगा कि महिलाएं जो हैं वो अपने काम की जगह पर सेफ नहीं है और ऐसे में Supreme Court का दरवाजा खटखटाया गया कि काम की जगह पर महिलाओं को सेफ्टी प्रोवाइड करनी चाहिए। अच्छा, 1997 में जजमेंट आई थी। उस समय पे हमारे यहाँ महिलाओं को वर्क प्लेस पे सेक्सुअल हैरासमेंट, यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए कोई कानून नहीं था। Supreme Court को बीच में आना पड़ा और Supreme Court ने बोला कि अगर किसी भी महिला का काम की जगह पर यौन उत्पीड़न, सेक्सुअल हैरासमेंट होता है तो वो आर्टिकल 21 के खिलाफ है। सबसे पहले आर्टिकल 21 हमारे को ये बोलता है कि हर महिला के पास राइट टू डिग्निफाइड लाइफ होता है, मतलब कि इज्जतदार जीवन जीने का अधिकार होता है। यदि उनके काम की जगह पर उनके साथ यौन उत्पीड़न हो रहा है तो वो आर्टिकल 21 का उल्लंघन है। ऑल्सो Supreme Court ने यह भी बोला कि आर्टिकल 21 के अंदर राइट टू वर्क जो है वो डिग्निफाइड लाइफ का पार्ट है। तो ऐसे में हमारे को महिलाओं को सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना और प्रोटेक्शन फ्रॉम सेक्सुअल अब्यूज करना ये हमारा कर्तव्य है। मतलब कि क्योंकि उस समय पे संसद भवन का कोई कानून नहीं था महिलाओं को वर्क प्लेस पे सेक्सुअल हैरासमेंट से बचाने के लिए, तो इसलिए Supreme Court को बीच में आना पड़ा। उन्होंने बोला कि अगर किसी भी महिला का वर्क प्लेस पर यौन उत्पीड़न हो रहा है तो वो सीधा सीधा आर्टिकल 21 के खिलाफ जाता है, मतलब कि एक महिला के फंडामेंटल राइट के खिलाफ जाता है। इतना ही नहीं, आपको पता है कि हमारे को part 4 of the Indian constitution में राज्य के नीति निर्देश दिए हुए हैं, जिन्हें हम directive principles to the state policy बोलते हैं। उसमें आर्टिकल 39 स्मॉल ए में एक डीपीएसपी है, equal opportunity of livelihood for males and females, कि पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए हमारे को बराबरी के अवसर क्रिएट करने चाहिए। अगर किसी महिला का यौन उत्पीड़न हो रहा है काम की जगह पर, तो ऐसे में वो काम पे जाने से डरेंगी, लेकिन पुरुष तो फिर भी जा पाएंगे। तो ये जो है आर्टिकल 39 स्मॉल ए के अंदर जिस बराबरी की बात करी गई है पुरुष और महिलाओं के बीच में, इस बराबरी का उल्लंघन खंडन करता है sexual harassment at work place. ऐसे में Supreme Court ने बोला कि क्योंकि पार्लियामेंट का अभी कोई कानून मौजूद नहीं है, इसलिए हम अपने जुडिशियल एक्टिविज्म का इस्तेमाल करते हुए यहां करेंगे जुडिशियल लेजिस्लेशन। आप इस प्रिंसिपल का मतलब समझिए। यूजुअली क्या होता है, कानून बनाना संसद भवन या फिर विधानसभा विधान परिषद का काम होता है, लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर मसले पे संसद का या विधानसभा का कानून नहीं है, उस केस में जुडिशरी अपनी जजमेंट पास करके यह बोल सकता है कि जब तक संसद भवन या विधानसभा इसके ऊपर कानून नहीं बनाते तब तक मेरी जजमेंट ही ये कानून मानी जाएगी। इसे हम कहते हैं जुडिशियल लेजिस्लेशन, कि जो काम लेजिस्लेचर को करना चाहिए था क्योंकि वो उन्होंने नहीं करा, इस वजह से जुडिशरी को बीच में आके ये काम करना पड़ रहा है।
तो ये जो विशाखा गाइडलाइंस है, ये जो विशाखा केस है, ये जुडिशियल लेजिस्लेशन और जुडिशियल एक्टिविज्म का एग्जाम्पल है। ठीक है, तो Supreme Court ने देखा कि आर्टिकल 21 और आर्टिकल 39 स्मॉल ए क्योंकि महिलाओं का वायलेट हो रहा है because of sexual harassment at work place, तो उन्होंने एक set of guidelines lay down करा जिन्हें हम फेमसली बोलते हैं विशाखा गाइडलाइंस। महिलाओं को काम की जगह पर यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए Supreme Court ने विशाखा गाइडलाइंस फॉलो करी। यहां पे दो प्रिंसिपल्स का आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो निबंध और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकते हैं। एक, Beijing statement principles of the independence of judiciary 1995। Beijing में एक कॉन्फ्रेंस हुई और वहां पे कुछ प्रिंसिपल्स अडॉप्ट करे गए न्यायपालिका की आजादी को लेके। Supreme Court ने बोला कि ये हम गाइडलाइंस इसलिए पास कर रहे हैं क्योंकि दुनिया में ये माना जाता है कि जुडिशरी सब जगह पर आजाद होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। ऐसे में अगर संसद भवन या विधानसभा ने अभी तक सेक्सुअल हरासमेंट वर्क प्लेस के मसले पे कोई भी कानून पास नहीं करा है, तो हम अपनी कर्तव्य निभाते हुए और बीजिंग स्टेटमेंट और प्रिंसिपल्स का पालन करते हुए हम ये सेक्सुअल हरासमेंट को प्रिवेंट करने की गाइडलाइंस ले डाउन कर रहे हैं। ऑल्सो 1979 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक प्रिंसिपल अडॉप्ट हुआ था जिसको कहते हैं convention on elimination of all forms of discrimination against women, मतलब कि महिलाओं के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव का हमारे को जो है एंड करना है, उसे खत्म करना है, उसे जो है एलिमिनेट करना है। इन दो प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए, एक अपनी इंडिपेंडेंस को देखते हुए, दूसरा महिलाओं के राइट्स को प्रोटेक्ट करते हुए Supreme Court ने महिलाओं को वर्क प्लेस पे सेक्सुअल हैरासमेंट से प्रिवेंट करने के लिए विशाखा गाइडलाइंस ले डाउन करे। अब आप समझिए, मुख्य परीक्षा में अगर आपको क्वेश्चन आता है जुडिशियल इंडिपेंडेंस के ऊपर, ये एग्जांपल दे सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चन आता है जुडिशियल एक्टिविज्म और जुडिशियल लेजिस्लेशन के ऊपर, ये एग्जांपल दे सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चन आता है कि जुडिशरी जो है वो guardian of the fundamental rights है, हमारे मूल अधिकारों का संरक्षक है, ये एग्जांपल कोट कर सकते हैं। और यदि आपको महिलाओं के ऊपर किसी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि महिलाओं के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए 1947 से 1950 के बाद से क्या-क्या कदम उठाए गए हमारे देश में, पिछले 20-30 वर्षों में क्या कदम उठाए गए हैं महिलाओं के राइट्स के लिए, तो ये अगेन एग्जांपल वहां पे कोट हो सकता है। बहुत ही मल्टी फैसेटेड एग्जांपल है जो अलग-अलग जगहों पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बीजिंग प्रिंसिपल्स और यूनाइटेड नेशंस के इस कन्वेंशन का पालन करते हुए विशाखा गाइडलाइंस ले डाउन करे गए। याद रहे ये गाइडलाइंस 1997 में आए थे और इस समय पे संसद का या स्टेट लेजिस्लेचर का कोई भी ऐसा कानून नहीं था जो महिलाओं को सेक्सुअल हैरासमेंट से बचाए काम की जगह पर। Supreme Court ने बोला कि यहां पर हम आर्टिकल 141 को इन्वोक करना चाहते हैं। हमने पूछा सर आर्टिकल 141 क्या होता है? तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने बोला कि आर्टिकल 141 का मतलब होता है कि यदि Supreme Court कोई जजमेंट पास करता है तो वो Supreme Court के नीचे जितने भी कोर्ट्स और ट्रिब्यूनल्स हैं उन सबके लिए वो बाइंडिंग हो जाता है, कानून माना जाता है। मतलब कि Supreme Court ने अगर विशाखा गाइडलाइंस ले डाउन करें महिलाओं का सेक्सुअल हरासमेंट प्रिवेंट करने के लिए वर्क प्लेस पर, तो ऐसे में हिंदुस्तान में जितने भी हाई कोर्ट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं, लोअर कोर्ट्स हैं, ट्रिब्यूनल्स हैं, सबको ये गाइडलाइंस मानने पड़ेंगे। मतलब कि आर्टिकल 141 के अंदर Supreme Court के पास पावर है कि जो भी वो जजमेंट पास करेगा वो निचले लेवल के सारे कोर्ट्स के ऊपर बाइंडिंग होगी, कोई भी निचला कोर्ट Supreme Court की गाइडलाइंस के खिलाफ नहीं जा सकता। ऑल्सो Supreme Court ने 141 के अलावा यहां पे 142 भी इन्वोक करा। आर्टिकल 142 जो है Supreme Court को अनरिस्ट्रिक्टेड पावर देता है और यहां पे इस अनरिस्ट्रिक्टेड पावर का मतलब है कि Supreme Court जो है अगर कोई भी जजमेंट पास करता है तो वो पूरे हिंदुस्तान में लगेगी for complete delivery of justice. मतलब कि आर्टिकल 142 Supreme Court को ऐसी शक्ति देता है कि अगर Supreme Court ने कोई भी गाइडलाइंस, जजमेंट, ऑर्डर निकाला तो वो कश्मीर से कन्याकुमारी तक और गुजरात से अरुणाचल तक इंप्लीमेंट किया जाएगा और उसमें कोई बहानेबाजी नहीं चलेगी। Supreme Court ये बोलता है कि कंप्लीट डिलीवरी ऑफ जस्टिस के लिए, पूर्ण रूप से न्याय को पारित करने के लिए हम जो है कोई भी आदेश दे सकते हैं। मतलब कि 141 लोअर लेवल की जुडिशरी के लिए, 142 सारी अथॉरिटीज ऑफ पूरे हिंदुस्तान के लिए कि जो गाइडलाइंस हमने फॉलो, पास कर दी हैं विशाखा गाइडलाइंस, ये पूरे हिंदुस्तान में एप्लीकेबल होंगी। तो यहां पे आप देखिए कि किस प्रकार से Supreme Court ने महिलाओं के राइट टू वर्क को प्रोटेक्ट करने के लिए और उनके लिए एक सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए यहां पे बीजिंग का कन्वेंशन, यूनाइटेड नेशंस का कन्वेंशन, आर्टिकल 142, आर्टिकल 141 इन्वोक करा और विशाखा गाइडलाइंस ले डाउन करे। फाइनली 2013 में संसद भवन ने कानून पास करा, that is sexual harassment of women at workplace prevention, prohibition and redressal act 2013। इस कानून के अंदर फाइनली ये बोला गया कि हर ऑफिस में इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी बनाई जाएगी और इस कानून ने विशाखा गाइडलाइंस को रिप्लेस कर दिया। आज की तारीख में विशाखा गाइडलाइंस एप्लीकेबल नहीं है, ये कानून एप्लीकेबल है। आगे बढ़ने से पहले unacademy पर 50% डिस्काउंट ऑफर चालू है, यूज करेंगे referral code Mudit Gupta. GS, CSAT, current affairs optional, pre और मेंस की test series, one to one mentorship, live and recorded classes, daily answer writing और बहुत कुछ, सब कुछ एक जगह पे मिलेगा Unacademy Plus पर। यूज करेंगे Referral Code Mudit Gupta. Also साथ में unacademy प्रॉमिस ऑफर चालू है, जहां पे प्रीलिम्स 2024 क्लियर करने पर आपको दिल्ली में फ्री क्वालिटी एनरिचमेंट प्रोग्राम मिलेगा मेंस का। अगला जजमेंट है municipal corporation of Delhi versus female workers muster roll and others 2000। Municipal corporation of Delhi ने बोला कि जितनी भी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की वर्कर्स हैं, अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उनको कोई भी मैटरनिटी लीव नहीं दी जाएगी। महिलाओं ने बोला ये तो गलत है, मैटरनिटी लीव तो बेसिक ह्यूमन राइट है, नेचुरल राइट है। महिला जो है उनकी बॉडी जो है, लाइक अगर हम मेल और फीमेल को कंपेयर करते हैं तो मेल्स तो प्रेग्नेंट नहीं हो सकते, फीमेल्स प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो अगर एक महिला प्रेग्नेंट हो रही है तो उनको उस समय पे छुट्टी दी जानी चाहिए, ये तो एक नेचुरल जस्टिस का प्रिंसिपल है। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली ने बोला नहीं, यहां पे सिर्फ और सिर्फ परमानेंट वर्कर्स को जो है ऐसी मैटरनिटी लीव मिलेगी। आप जो डेली वेज अर्नर्स हो या फिर जो हमारे टेम्परेरी पेरोल पे हो, आपको ऐसी कोई मैटरनिटी लीव नहीं मिलेगी। Supreme Court के पास मैटर गया। Supreme Court ने बोला ये जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली ने किया है कि मैटरनिटी लीव जो है वो डिनाई करी है, ये प्रियम्बल के भी खिलाफ है, फंडामेंटल राइट्स के भी खिलाफ है और डीपीएसपीस के भी खिलाफ है। सबसे पहले आपको पता है प्रियम्बल में हमारे को एक प्रिंसिपल दिया हुआ है, that is equality of status and opportunity.
Supreme Court ने बोला कि ये जो प्रिंसिपल है equality of status and opportunity, इसके खिलाफ ये पूरा का पूरा प्रिंसिपल जाता है कि आप मेल्स के साथ एक अलग तरीके से बर्ताव कर रहे हो और फीमेल्स के साथ अलग तरीके से बर्ताव कर रहे हो। साथ में प्रियम्बल में यह भी दिया हुआ है कि आपको हर एक इंडिविजुअल की डिग्निटी मेंटेन करनी है, मतलब कि प्रियम्बल में जो डिग्निटी का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है ये उसके भी खिलाफ है। ऑल्सो फंडामेंटल राइट्स की अगर बात करते हैं तो ये आर्टिकल 14, 15 और 16 के खिलाफ है। आर्टिकल 14 आपको पता है इक्वालिटी बिफोर लॉ, कि कानून के आगे सब बराबर हैं, चाहे वो पुरुष हो या महिलाएं हो। ऐसे में पुरुषों के साथ अलग प्रकार का ट्रीटमेंट करना और महिलाओं के साथ अलग प्रकार का ट्रीटमेंट करना, या फिर महिलाओं को उनके बेसिक राइट से वंचित रखना, इक्वालिटी बिफोर लॉ का एक उल्लंघन है और यह आर्टिकल 14 को वायलेट करता है। आर्टिकल 15 कहता है कि हमारे यहाँ religion, race, caste, sex, place of birth के बेसिस पे भेदभाव नहीं होना चाहिए, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। और ऐसे में अगर महिलाओं के साथ इस प्रकार का भेदभाव हो रहा है कि अगर वो प्रेग्नेंट हो गई और मैटरनिटी लीव मांग रही है तो उनको टर्मिनेट कर दिया जाएगा, नौकरी से निकाल दिया जाएगा, ये जेंडर के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन है जो कि गलत है। आर्टिकल 16 कहता है prohibition of discrimination in public employment, कि अगर सरकार के अंडर कोई नौकरी है वहां पे जेंडर के आधार पर, सेक्स के आधार पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। और ऐसे में अगर प्रेग्नेंट महिलाओं को मैटरनिटी लीव नहीं दी जाती म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली के अंडर, तो ये आर्टिकल 16 का भी उल्लंघन है। तो प्रियम्बल और फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन, साथ में डीपीएसपीस का भी उल्लंघन है। सबसे पहले आर्टिकल 39 कि हमारा आर्टिकल 39 स्मॉल ए बोलता है कि पुरुष और महिलाओं को बराबरी का अवसर मिलना चाहिए नौकरी में, मतलब कि इक्वालिटी ऑफ लाइवलीहुड मिलना चाहिए। अगर प्रेग्नेंट महिलाओं को मैटरनिटी लीव नहीं मिलेगी तो ये उनकी इक्वालिटी के खिलाफ है। फिर वो काम करने से कतराएंगी कि ठीक है अभी नौकरी पकड़ भी लेंगे, कल को प्रेग्नेंट हो गए तो ये ये तो छुट्टी हमारे को देंगे नहीं, फिर हमारे को नौकरी छोड़नी पड़ेगी, तो कोई पॉइंट ही नहीं है नौकरी करने का। मतलब कि इस तरीके के जो डिसीजंस होते हैं म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन या अदर बॉडीज के, ये एक तरीके से शादीशुदा महिलाओं को डीमोटिवेट करते हैं काम करने के लिए, जो कि आर्टिकल 39 स्मॉल ए का उल्लंघन है। ऑल्सो आर्टिकल 42 कैटेगोरिकली मेंशन करता है कि जो भी एम्प्लॉयर्स हैं हमारे देश में उनको just and human conditions of work create करनी चाहिए, मतलब कि मानवीय स्थितियां क्रिएट करनी चाहिए काम करने के लिए, और मैटरनिटी रिलीफ प्रोवाइड करना चाहिए, मतलब कि जो मातृत्व राहत है वो प्रोवाइड करनी चाहिए। अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है तो उनको एडिक्वेट मैटरनिटी लीव दी जानी चाहिए, ऐसा नीति निर्देश दिया गया राज्य को। ऑल्सो आर्टिकल 43 बोलता है कि हमारे को सारे लेबर्स का, वर्कर्स का decent standard of living maintain करना है। अगर आप प्रेग्नेंट महिलाओं को मैटरनिटी लीव नहीं देंगे तो उनको हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस होंगी या फिर उनका इकोनॉमिक स्टेटस इंपैक्ट होगा, जिससे उनका decent standard of living maintain नहीं हो सकता। तो ये जो पर्टिकुलर डिसीजन था म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली का, ये प्रियम्बल, फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी तीनों के खिलाफ जा रहा था। Supreme Court ने बोला नहीं, जितनी भी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की वर्कर्स हैं सबको मैटरनिटी लीव दी जाएगी, चाहे वो परमानेंट वर्कर्स हों या फिर टेम्परेरी वर्कर्स हों। तो आपको ये ध्यान रखना है, DPSP, fundamental rights and preamble. Unacademy में 50% डिस्काउंट ऑफर चालू है। अपना अगला जजमेंट है secretary ministry of defence versus Babita Punia 2020, बहुत रिसेंट जजमेंट है ये with regards to permanent commission in army.
आपको पता है कि पहले महिलाओं को आर्मी में परमानेंट कमीशन नहीं दिया जाता था और उनको शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए रखा जाता था। इसका मतलब है कि पहले महिलाएं जो थीं वो सिर्फ और सिर्फ टेम्परेरी कुछ वर्षों के लिए आर्मी में शामिल हो सकती थी, ना तो वो हायर पोजीशन होल्ड कर सकती थी और ना ही परमानेंटली आर्मी में जा सकती थी। ये केस पहुंचा Supreme Court, secretary ministry of defence versus Babita Punia. Supreme Court ने बोला कि ये जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है पुरुष और महिलाओं में आर्मी में, ये आर्टिकल 14 का उल्लंघन है, इक्वालिटी बिफोर लॉ के खिलाफ जाता है, equal protection of the law के खिलाफ जाता है, और ऐसे में महिलाओं को भी परमानेंट नौकरी दी जानी चाहिए आर्मी के अंडर और वहां पे उन्हें भी ऊपर बढ़ने का मौका दिया जाना चाहिए, मतलब कि उनको भी हाई रैंक ऑफिशियल बनने का मौका दिया जाना चाहिए, उन्हें भी कमांडिंग पोजीशन में अपॉइंटमेंट दी जानी चाहिए। मतलब कि Supreme Court ने बोला कि महिलाओं की डिमांड यहाँ पे जस्टिफाइड है और उन्हें टेम्परेरी नहीं बल्कि परमानेंट नौकरी दी जानी चाहिए और साथ में उन्हें हायर पोजीशंस में भी एनेबल किया जाना चाहिए। इसलिए इस पर्टिकुलर जजमेंट से महिलाओं को आर्मी में परमानेंट कमीशन ग्रांट किया गया और यह बोला गया कि उनको प्रमोशन इस तरीके से दिया जाएगा कि वो हायर पोजीशन तक पहुंच सकें। ये थी अपनी तीसरी जजमेंट। Unacademy पर 50% डिस्काउंट ऑफर चालू है, साथ में प्राइस हाइक होने वाला है 31 जुलाई को। ऑल्सो Unacademy प्रॉमिस ऑफर, जहां पे प्रीलिम्स 2024 क्लियर करने पर दिल्ली में मेंस का क्वालिटी एनरिचमेंट प्रोग्राम मिलेगा एब्सोल्युटली फ्री 2024 में। Also Aarambh batch, foundation batch और प्रतिज्ञा बैच शुरू हो रहे हैं अगस्त में। एनरोल करेंगे using the referral code Mudit Gupta. Optional के बैचेस तो अवेलेबल हैं ही, साथ में हमारी current affairs की मैगजीन इंग्लिश और हिंदी में आप डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया हुआ है। ऑल्सो ऑफलाइन बैचेस भी अवेलेबल हैं, यूज करेंगे referral code Mudit Gupta. Let's track it.